नमस्कार, मैं इंदु सिंह Kala Academy के इस चैनल पर आप सबका स्वागत करती हूँ। आइए आज हम नेट के syllabus में शामिल इकाई -9 में पाठ्य पुस्तक के आधार पर जो निबंध दिया गया है उनमें से आज हम कुबेरनाथ राय द्वारा लिखित निबंध उत्तराफाल्गुनी के आसपास के महत्वपूर्ण बिंदुओं को समझने का प्रयास करते हैं। तो आइए इसे हम समझते हैं। कुबेरनाथ राय उत्तराफाल्गुनी के आसपास निबंध उत्तराफाल्गुनी के आसपास रचनाकार कुबेरनाथ राय। इनका समय 1933 ईस्वी से 1996 ईस्वी है। ये ललित निबंधकार थे। इनका जन्म 26 मार्च 1933 ईस्वी मतसा गांव, ग़ाज़ीपुर, उत्तर प्रदेश में हुआ। निधन 5 जून 1996 ईस्वी को पैतृक गांव मातसा में ही हुआ था। पिता का नाम स्वर्गीय बैकुंठ नारायण राय और माता लक्ष्मी राय थीं। पत्नी महारानी देवी। इन्होंने कुल दो सौ अंठावन निबंध लिखे हैं। इनकी प्रथम निबंध काव्य के प्रतिमान उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में प्रकाशित हुआ था। उत्तराफाल्गुनी वर्षा ऋतु का अंतिम नक्षत्र है। कुबेरनाथ राय के महत्वपूर्ण निबंध संग्रह इस प्रकार हैं। प्रिया नीलकंठी, यह निबंध उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में प्रकाशित हुआ और इस निबंध पर इन्हें उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। रस आखेटक, यह निबंध 1970 ईस्वी में प्रकाशित हुआ था और इस निबंध पर इन्हें 1971 ईस्वी में ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला। गंध मदन, यह निबंध उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में प्रकाशित हुआ और इस निबंध पर इन्हें उसी वर्ष ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। विषाद योग उन्नीस सौ तिहत्तर, निषाद बांसुरी उन्नीस सौ चौहत्तर, पर्ण मुकुट उन्नीस सौ अठहत्तर, महाकवि की तर्जनी उन्नीस सौ उनासी, पत्र मणि पुतुल के नाम उन्नीस सौ अस्सी, कामधेनु उन्नीस सौ अस्सी, मन पवन की नौका उन्नीस सौ बिरासी, किरात नदी में चंद्रमधु उन्नीस सौ तिरासी, दृष्टि अभिसार उन्नीस सौ चौरासी, त्रेता का वृहद मास उन्नीस सौ छियासी, मराल उन्नीस सौ तिरानवे, उत्तर कुरु उन्नीस सौ चौरानवे, वाणी का क्षीर सागर उन्नीस सौ अंठानवे, अंधकार में अग्निशिखा उन्नीस सौ अंठानवे और और आगम की नाव दो हज़ार दो ईस्वी। कुबेरनाथ राय के निबंधों के बारे में विशेष तथ्य इस प्रकार हैं। इनके निबंधों में सांस्कृतिक चेतना का चित्रण है। इनके अधिकांश निबंध संस्कृति बोध से संबंधित है।
लोक जीवन का वर्णन भी इनके निबंधों में मिलता है। इनके निबंधों में धारा शैली का अत्यधिक प्रयोग हुआ है। कुबेरनाथ राय ने अधिकतर भावात्मक निबंध लिखे हैं। कुबेरनाथ राय उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में अध्यापक की नौकरी के लिए नियुक्त हुए थे। करीब 27-28 वर्ष तक अध्यापन क्षेत्र में रहने के बाद असम में अशांति फैलने के कारण वे अपने घर ग़ाज़ीपुर आ गए। इनके निबंधों में आत्मव्यंजक एवं ललित चेतना के साथ गहन अनुशीलन एवं चिंतन दिखाई देता है। इन्होंने अपने लेखों में व्यक्तिकता के साथ साथ व्यंग विनोद का समावेश भी किया है। विषाद योग निबंध संग्रह उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में फाल्गुनी के आसपास निबंध में संग्रहित है। विषाद योग निबंध संग्रह के संदर्भ में कुबेर नाथ राय के कथन इस प्रकार हैं। युग बोध की दृष्टि से इसमें अधिक प्रामाणिकता है। यदि अन्य संकलनों का आस्वादन श्रीमद् भागवत की जाति का है तो इस संकलन की स्वानुभूति महाभारत की समगोत्रीय है। विषाद योग निबंध संग्रह में तीन प्रतिनिधि चिंता धाराएं हैं: अस्तित्ववाद, युवा आक्रोश और समाजवाद रसमय शैली में अभिव्यक्त हुई है। उत्तराफाल्गुनी के आसपास निबंध में भाषा खड़ी बोली हिंदी, संस्कृत के तत्सम और अंग्रेजी के शब्द भी मिश्रित हैं। उत्तराफाल्गुनी के आसपास निबंध के विशेष तथ्य। लेखक ने जीवन को आनंदपूर्वक जीने का संदेश दिया है। उत्तराफाल्गुनी शब्द का प्रयोग कुबेरनाथ राय ने नक्षत्र के लिए नहीं बल्कि मनुष्य की अवस्था के लिए किया है। 40-50 वर्ष की आयु को लेखक ने उत्तराफाल्गुनी काल कहा है। लेखक ने तिसोत्तरी की अवस्था की तुलना कसौटी की रगड़ से तैयार तलवार की धार से किया है। लेखक को उन लोगों पर क्रोध आता है जो ब्रह्मा को बृहद समझते या कहते हैं। लेखक जवानी को चमचमा चमाचम धारदार पत्थर कहते हैं। युवाओं के हर अंग में जलता हुआ फास्फोरस कुछ भी करने को शक्ति का प्रतीक है। जीवन का तीसवा वर्ष सर्प की फन की तरह खड़ा होकर प्रश्न करता है, जिसका उचित उत्तर ढूंढना पड़ता है। तीसवें वर्ष में गौतम बुद्ध घर त्याग कर सत्य की खोज करने के लिए निकल गए थे।
यीशु क्राइस्ट ने 30 वर्ष में अपना पहला उपदेश सरमन ऑन माउंट दिया था। 33 वर्ष की अवस्था में उन्हें सूली पर चढ़ा दिया गया था। वाल्मीकि रामायण के अनुसार राम 27 और 30 के बीच में वनवास के लिए चले गए थे। दोस्त दोस्ती वस्की 40 के बाद के जीवन को धिक्कारते हैं। इस जीवन को वे अश्लीलता, असभ्यता व अनैतिकता का जीवन कहते हैं। काल का प्रवाह एक नदी के समान है। लेखक ययाति की तरह उधार का यौवन प्राप्त करने का जिक्र तो करते हैं, लेकिन बदले में अपना आत्मसम्मान और स्वाभिमान को देना स्वीकार नहीं करता है। ययाति पुरानी पीढ़ी का प्रतीक है और पुरुरवा नई पीढ़ी का। उत्तराफाल्गुनी के माध्यम से मनुष्य जीवन की उत्तरावस्था पर व्यंग किया गया है। मनुष्य को कभी भी अपने आप को वृद्ध नहीं समझना चाहिए। चिर तारुण्य ही मानव को सृजनात्मक बनाता है। उत्तराफाल्गुनी का काल तीस और चालीस वर्ष है। उत्तराफाल्गुनी के बाद मनुष्य विकारग्रस्त हो जाता है। उत्तराफाल्गुनी काल की तरह प्रवाहमा प्रवाहमा है, प्रवाहमान है। उत्तराफाल्गुनी के आसपास निबंध के महत्वपूर्ण अंश। किसी भी पुरुष या नारी की कीर्ति गरिमा इसी प्रश्न चिन्ह की गुरुता और लघुता पर निर्भर रहती है। जो सर्जक है, जो सृष्टि करता है, वह निश्चय ही चिर युवा होगा। प्राचीन या बहुकालीन का अर्थ जर्जर या बूढ़ा नहीं होता है। जो सर्जक है, पिता है, प्रॉफिट है, नई लीग का जनक है, प्रजाता है, वह रूप माधव या रोमांटिक काम किशोर भले ही ना हो, परंतु वह दांत झरा, बाल झरा, गलितम पलितम मुंडम कैसे हो सकता है। चालीस वर्ष ही तो असली जीवन काल है। तुम जानते हो कि चालीसवां माने चरम बुढ़ापा। दरअसल चालीस से ज़्यादा जीना असभ्यता है, अश्लीलता है, अनैतिकता है। जो बाहर बाहर अप्राप्य है वह सब भीतर भीतर सुलभ है। उस सारी सभ्यता संस्कृति को जो पूंजीवाद निर्मित कर गया है, हमें स्वीकार करना होगा और उसके द्वारा ही समाजवाद गढ़ना होगा। इस निबंध में यह लेनिन का कथन है। रचना की आइडिया के आविष्कार के लिए तो अवश्य विद्रोही मन चाहिए। अब तो मैं विश्वेश्वर के सांड की तरह जवान हूँ। धन्यवाद, आप लोगों ने इसे सुना और देखा, इसके लिए मैं आप सबका धन्यवाद करती हूँ। धन्यवाद।